Everyone, welcome to my channel. I am Simran Sahni. तो ऑल my class tenth वाले भाई बहनों, I hope ready हो चुके हो कि तुम सब जुलाई स्ट्रैटेजी देखने के बाद कि भाई ये जो जुलाई के इकतीस दिन है ना, इसमें हाफ ईयरली का सिलेबस पूरा हो जाना चाहिए खल्लास, ठीक है। रेडी होना सब। क्या डिसाइड करा है हमने कि भाई फाइनल Board Exam की तैयारी तो चल ही रही है, बट उससे पहले हाफ ईयरली का सिलेबस यहाँ टिप्स पे हो जाए, जिससे आधी तैयारी हो चुकी हो, हाफ ईयरली तक का सिलेबस कंप्लीट हो चुका तो जो नेक्स्ट हाफ होगा वो तो बहुत जल्दी कंप्लीट कर लेंगे हम। तो अभी फोकस क्या है, हाफ ईयरली तक का सिलेबस तुम्हें कंप्लीट करना है। लॉन्ग टर्म गोल मेरे सारे भाई बहन बना चुके हैं, पूरे महीने का गोल बना चुके हो कि हाफ ईयरली का सिलेबस कंप्लीट करने में स्टार्ट हो जाना है। दूसरी चीज़, मैंने आपको आपका टाइम टेबल भी प्रोवाइड कर दिया। अभी खुल गए हैं सभी के स्कूल, अब आप स्कूल जा रहे हो, ट्यूशन भी जा रहे होगे, और साथ में उसमें सेल्फ स्टडी कैसे मैनेज करो तो उसका एक प्रॉपर टाइम टेबल बना दिया जो आपको कभी भी हेल्प करेगा। अभी देख लो, कुछ समय बाद देख रहे हो या कोई क्लास का भी बच्चा देख रहा है ना, सबके लिए एक relatable, most relatable time table है, उसे जाके देख लो। अगर लगता है ना स्कूल के आने के बाद टाइम नहीं मिल रहा है सेल्फ स्टडी करने का, उसे देख लो, आपको टाइम पता चलेगा, क्योंकि सेल्फ स्टडी का टाइम होगा तभी तो इस चैलेंज को फॉलो करोगे, ठीक है। तो आज हम डिस्कस करने वाले हैं, आज सिर्फ मैं Class 10 के स्टूडेंट्स को चैलेंज बता रही हूँ। हमेशा मैं चैलेंज में सारी क्लासेस को बता रही हूँ, तुम्हारे लिए बहुत स्पेशल चैलेंज है गाइज ये, ठीक है। तो ये चैलेंज आप सभी को फॉलो करना है। जैसे अभी लास्ट हमने फॉलो करता ना इंग्लिश का चैलेंज, अब हम कोई और सब्जेक्ट लेंगे एंड उसको कंप्लीट करने के लिए उसके जो सब्जेक्ट का जो जो चैप्टर हम डिसाइड करेंगे उन्हें कंप्लीट करने में जो है स्टार्ट हो जाएंगे। तो अगर किसी को नहीं पता है ये चैलेंज क्या होता है, तो गाइज हमारे होते हैं वन वीक चैलेंज, कभी कभी टेन और फिफ्टीन डेज चैलेंज भी करेंगे, बट अभी वो आगे करेंगे जब आपका सिलेबस काफ़ी सारा कंप्लीट हो चुका होगा, तब मैं आपको कहूँगी कि एक चैप्टर एक दिन में कर लो, एक चैप्टर दो दिन में कर लो। क्यों? क्योंकि तब आपने पहले से थोड़े थोड़े चैप्टर्स को पढ़ रखा होगा, आप रिवाइज करके उन्हें कंप्लीट कर लोगे। बट अभी गाइज आप अभी स्टार्टिंग ही तो चल रही है, अभी अभी हम चैप्टर्स को बहुत अच्छे से समझ रहे हैं, इसलिए चाहे आपके चैप्टर को ज़्यादा समय लगे बट उसे ऐसे कंप्लीट कर लेना है आपको कि वो दिमाग में यहाँ फाइनल एग्जाम्स तक के लिए फिक्स हो जाए, क्योंकि अभी जो भी चैप्टर पढ़े हो फाइनल्स में भी आने वाले हैं, तो ऐसे पढ़ेंगे कि फाइनल्स तक के लिए फिक्स हो जाए। इसलिए चाहे दो दिन लगे एक चैप्टर पे, चाहे तीन दिन लगे, बट यहाँ फिक्स हो फाइनल तक के लिए। इसलिए ये चैलेंज आप देख के कहोगे हाँ दीदी ऐसे पढ़ूंगा तो सारे सब्जेक्ट कंप्लीट हो जाएंगे और बिना टेंशन के। तो चैलेंज समझने से पहले बता रही हूँ, सेल्फ स्टडी वाला टाइम टेबल देख लो, नहीं देखा है तो, और सेल्फ स्टडी आपकी बहुत अच्छे से होती है तो बस उसी समय में इस चैलेंज को फॉलो करना शुरू कर देना। हाफ ईयरली का माइंडसेट मेरे सारे भाई बहनों का क्लियर है। शॉर्ट टर्म गोल अब हम डिस्कस करेंगे अपना चैलेंजेस के थ्रू। सेटअप सबका स्टडी वाला I hope सबने बना लिया, अपना इलाका बना लिया ना पढ़ाई वाला, वहीं बैठ जाना, ये चैलेंज सामने लिख लो, वो कंप्लीट कर लेना। टाइम टेबल नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में वीडियो गिवन है, देख लेना। ये आ गया गाइज हमारा अब की बार का स्टडी चैलेंज, ठीक है। तो स्टडी चैलेंज में पढ़ना कैसे है आपको, देखो अभी जो मैंने टाइम टेबल आपको दिया था उसमें मैंने ना आपको almost four hour self study के पूरे दे दिए थे कि चार घंटे की सेल्फ स्टडी आप मैनेज कर पाओगे विद स्कूल भी विद आपके ट्यूशन्स भी, ठीक है। अब वो चार घंटे में से अभी शुरू शुरू में ऐसा हो रहा है, आजकल हमें असाइनमेंट बहुत मिल रहे हैं। मैं बहुत सारे बच्चों के कमेंट्स आए थे कि दीदी हमारे को असाइनमेंट मिल रहा है आजकल, स्कूल से काम मिल रहा है। अगर आपको असाइनमेंट मिल रहे हैं तो इस पैटर्न को फॉलो करना। एक घंटा आपने मैथ्स कर लिया, अगर आप ज़्यादा सेल्फ स्टडी टाइम निकाल पाते हो ना पाँच घंटे का तो कोई बात ही नहीं है, वन आवर प्लस मैथ्स करना, ठीक है। वन आवर प्लस मैथ्स आपकी डेली बेसिस पे चलेगी। टू आवर हम करेंगे साइंस और बीच में ये एक घंटा हमारे असाइनमेंट का, चाहे एसएसटी का कोई क्वेश्चन आंसर्स कॉपी में करने थे या फिर आपको इंग्लिश का कोई चैप्टर के एनसीईआरटी बैक क्वेश्चन कॉपी में करने थे, या आपको कोई एप्लीकेशन या राइटिंग स्किल चल रही है क्लास में लेटर्स लिखने हैं, तो असाइनमेंट अगर कुछ है होमवर्क स्कूल का कोचिंग का, वो इस एक घंटे में आपका हो जाएगा कि चैलेंज भी फॉलो होता रहे, होमवर्क भी होता रहे और मैथ्स की प्रैक्टिस भी होती रहे हमारी अच्छे से। अगर आपको ज़्यादा समय मिलता है तो वन आवर प्लस मैथ्स करना, यही हमारा चैलेंज होता है। चैलेंज में हम कॉम्बिनेशन बनाते हैं दो सब्जेक्ट का, एक हफ्ते तक उन दोनों सब्जेक्ट्स को रेगुलर बेसिस पे बहुत से पढ़ते हैं। उनमें से एक सब्जेक्ट ज़्यादातर मैथ्स रहता है, क्योंकि अगर टेंथ में हो आप तो रेगुलर मैथ्स करते रहो, रोज़ करो मैथ्स अच्छे तरीके से। दूसरा सब्जेक्ट हम डिसाइड करते हैं और फिर उसके चैप्टर्स को कंप्लीट करते हैं। तो जैसे इंग्लिश का चैलेंज फॉलो करा था हमने और इंग्लिश कंप्लीट ही कर लिया हाफ ईयरली की। अब देखते हैं हम हमारा, अब की बार मैंने डिसाइड करा है कि हम करते हैं साइंस। हो सकता है आप में से काफ़ी बच्चों ने ये चैप्टर ऑलरेडी कंप्लीट कर लिया हो, अगर कर लिया तो रिवाइज कर लेना उसको बहुत अच्छे से, नहीं करा अगर इतने अच्छे से अभी तो ये है आपका अब की बार का चैलेंज। आप अपने एनसीईआरटी से पढ़िए, आप जहाँ से भी पढ़ते हैं अच्छे तरीके से आपको day one, day two, day three, आप आज से शुरू कर रहे हैं इसको, सेवन डेज़ का वीकली चैलेंज है ये, आज से ही शुरू कर दो, नहीं तो कल से शुरू कर देना, ठीक है। आपको डे वन पे पढ़ना है, अपना चैप्टर स्टार्ट करना साइंस का, केमिस्ट्री का, केमिकल रिएक्शंस, ठीक है। पूरा जो आपका चैप्टर है ये आपको पढ़ना है। दो घंटे पढ़ रहे हो जितनी आपको सब, मैंने तो यहाँ मिनिमम सेल्फ स्टडी टाइम लिखा है, ज़्यादा देर पढ़ रहे हो तो क्या दिक्कत है, हो सकता है आपके स्कूल की छुट्टियों बीच में आप ज़्यादा देर पढ़ लेना, ट्यूशन नहीं है तो ज़्यादा देर पढ़ लेना, नो प्रॉब्लम। आपको पढ़ना है chemical reaction and equation, NCERT से भी पढ़ना, यूट्यूब पे वीडियो से आप किसी टीचर से समझते हैं वहाँ से पढ़ो, आप पे कोई ऐप है सब्सक्रिप्शन है वहाँ से समझ लो, खुद से सेल्फ स्टडी करते हो खुद से पढ़ो, आता है ऑलरेडी चैप्टर तो रिवाइज कर लेना इसको। आपको chemical reaction and equation science का ये चैप्टर बहुत अच्छे से कंप्लीट कर लेना है, ठीक है। साथ में आपकी मैथ्स चलती रहेगी। मैथ्स में कौन सी एक्सरसाइज करने वाले हो बता दो मुझे, कौन सा चैप्टर पढ़ रहे हो आजकल, कौन सी एक्सरसाइज करने वाले हो मुझे बता दो। जैसे मुझे पता रहा टेंथ वाले बच्चे आजकल क्या पढ़े हैं, इंग्लिश मैंने लास्ट चैलेंज पे कराई थी, बाकी सब्जेक्ट्स पे भी तो फोकस करना है, फिर अगले चैलेंज में शायद हम कोई और सब्जेक्ट ले लेंगे अपना, ठीक है। तो ये हो गया आपको डे वन पे पढ़ना है केमिकल रिएक्शन एंड इक्वेशन। अब डे टू पे भी केमिकल रिएक्शन एंड इक्वेशन ही पढ़ना है। सोच रहे होगे क्यों गाइस, I know, क्योंकि ये चैप्टर थोड़े लेंदी हैं और बहुत अच्छे से इनको समझना है, ठीक है, इनको बहुत अच्छे से समझना है, पूरा टाइम देना है इनको कि ये फाइनल एग्जाम तक लिए हमारे दिमाग में बिल्कुल फिक्स हो जाए, इनका एक एक क्वेश्चन हमें आता हो, सारे कॉन्सेप्ट्स क्लियर हो, everything is clear in our mind, इसलिए हम इनको ज़्यादा टाइम देंगे। दूसरा दिन भी आप क्या करेंगे, केमिकल रिएक्शन एंड इक्वेशंस करेंगे और साथ में मैथ्स करेंगे। हो सकता है कुछ बच्चों को ऑलरेडी ये चैप्टर आता होगा इस, तो आपका ये दो दिन में पूरा ही कंप्लीट हो जाए। जिन्होंने अभी तक नहीं पढ़ा अच्छे से, क्योंकि मुझे ना काफ़ी ऐसे बच्चों ने बताया था, कमेंट्स आए थे कि जैसे जून में और मई में ना हमारी पढ़ाई इतनी अच्छे से नहीं हुई, तो उसको रिग्रेट में नहीं रहना है। अभी हम न्यू बिगनिंग करते हैं अपनी स्टार्टिंग से लेके ऐसे कंप्लीट करेंगे कि हाफ ईयरली तक ही याद ना रहे, ये वाला चैप्टर फाइनल तक याद रहे। तो इसलिए जितना टाइम एक सब्जेक्ट को, एक चैप्टर को भी दे रहे हो दे दो, कंप्लीट तो हो अच्छे से। थर्ड डे पे भी आप केमिकल रिएक्शन इक्वेशन करोगे और यहाँ आपको करने हैं इसके क्वेश्चन आंसर्स भी। आप कोई रेफरेंस बुक है जहाँ से भी आप इसके क्वेश्चन आंसर्स भी सॉल्व करके देना, क्योंकि चैप्टर कॉन्सेप्ट तो समझ लेते हैं बट क्वेश्चन आंसर्स भी तो ट्राई करके देखने हैं। अलग अलग क्वेश्चन आंसर चाहे प्रीवियस ईयर डाउनलोड कर लो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, जितना पढ़ोगे उतनी बढ़िया बात है। मैंने एक वीडियो बना रखी है प्रीवियस ईयर क्वेश्चन कैसे डाउनलोड करते हैं, ठीक है, सर्च कर लेना how to download previous year question Simran Sahni लिखना, तो मैं मैंने सिखा दिया कैसे आप कोई बुक अगर आपने नहीं खरीदी है प्रीवियस ईयर के लिए, सॉल्ड भी कैसे आप निकाल सकते हो, जिसमें आपको सोल्यूशन भी मिल जाते हैं, ठीक है, वो बोर्ड की कॉपीज़ एंड ऑल that, पूरी वीडियो वहाँ से देख लेना, प्रीवियस ईयर डाउनलोड कर लेना, ठीक है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन लगाने शुरू कर देना, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ठीक है, पूरा आपको अपना कंप्लीट करना है। एनसीईआरटी के बैक क्वेश्चन, जो भी बुक्स होती हैं हमारी, सारे क्वेश्चन आंसर्स करना। अब आपका डे फोर पे होगा ब्रेक। अब मैंने ब्रेक लिख दिया है, ये रिवीजन ब्रेक है आपका, नॉर्मल वाला ब्रेक नहीं है कि भाई इस दिन पढ़ना ही नहीं है, नहीं है, ऐसा कुछ नहीं है, चैलेंज चल रहा है हमारा ये ये आपका रिवीजन ब्रेक है। या तो आप ये पूरा केमिकल रिएक्शन एंड इक्वेशंस वाला जो चैप्टर है गाइस, पूरा का पूरा रिवाइज करना अच्छे तरीके से, और करना यही है आपको रिवाइज कर लो। बट कुछ बच्चे ऐसे होंगे जिनका ऑलरेडी ये चैप्टर कंप्लीट हो रखा हो तो तीन दिन में तो तुम्हारा सारा हो जाएगा, जिनका नहीं हुआ तो अच्छे से रिवाइज करना। साथ में यहाँ इस दिन पे ये मैथ्स में जितनी एक्सरसाइजेस चल रही थी ना, ठीक है, उनका रिवीजन करोगे आप। जैसे हैंड टू हैंड ना रिवीजन भी चलता रहे आपका, ऐसा नहीं है कि जो चीज़ पढ़ी है दिमाग में से वो निकलती रहे। फोर्थ डे पे रिवीजन कर लिया, ऐसे ही आप टॉपर बनने की तरफ, अपनी बेस्ट मार्क्स की तरफ, अपने एम की तरफ जाओगे जब आप हैंड टू हैंड रिवीजन करते रहोगे। फाइनल तक दिमाग में कैसे बैठेगा, जब पढ़ लिया नेक्स्ट डे पे रिवीजन भी कर लिया, ठीक है, ये आपको करना है। आप करोगे रिवीजन, और हो सकता है इस दिन में तुम्हारा सरप्राइज टेस्ट ले लूँ, किसका, पिछले चैलेंज का, इंग्लिश का, ठीक है, तो पिछले वाले चैलेंजेस को भी ना कनेक्ट करते हुए चलना। हो सकता है पिछले वाले चैलेंज का टेस्ट ले लूँ मैं आगे, मैं लास्ट ईयर आपकी कम्युनिटी पे ही जो है टेस्ट ले लेती थी, क्वेश्चंस अपलोड करती थी, सारे स्टूडेंट्स अपनी कॉपी पे सॉल्व करते थे, कुछ देर पर कम्युनिटी पे ही आंसर्स अपलोड कर देती थी, जिससे आप एंगेज रहो अपने बाकी सब्जेक्ट से भी, मीन वाइल आप अपने दूसरे सब्जेक्ट पे फोकस ही क्यों ना कर रहे हो। तो बता देना मेरे को, इंग्लिश के तो मैंने सारे चैप्टर हाफ ईयरली तक का सिलेबस गाइस मैंने कंप्लीट करा दिया है, हाफ ईयरली तक का पूरा सिलेबस मैंने दोबारा कंप्लीट करा दिया है, और जो अगर आप उससे आगे का तो चैप्टर जो है वो भी ऑलरेडी डिजिटल बोर्ड पे बने हुए हैं, ठीक है, ऐसा तो नहीं है ना तुम्हारे हाफ ईयरली एग्जाम में लास्ट चैप्टर आएगा, और अगर आ भी रहा है तो वो भी देख लेना, वो भी मैंने डिजिटल बोर्ड पे बना रखा है। तो Class 10 English की प्लेलिस्ट भी गिवन है, अगर किसी बच्चों को इंग्लिश पढ़नी है तो मैंने पूरी डिजिटल बोर्ड पे सीरीज़ क्रिएट कर दिया, चैप्टर ऐसा पढ़ा है वो ना, चैप्टर ऐसे मैंने आपको नहीं पता है कि ये हुआ वो हुआ, पूरी स्टोरी है, इतने बढ़िया आपके बारे के इंग्लिश के चैप्टर, तो प्लेलिस्ट गिवन है, कभी आपको टाइम मिला रही ये तो हो गया मेरा, अभी तो और पढ़ने का मन कर रहा है, इंग्लिश की ना स्टोरी सुन लेना, इतने बढ़िया चैप्टर हैं आपके बारे, मुझे इतना अच्छा लगा इंग्लिश पढ़ाते हुए, सारे ऐसे लग रहे कोई मूवी चल रही हो, ठीक है, तो उनको देख लेना।
ये ब्रेक वाले दिन की कहानी बता रही हूँ मैं आपको, जिससे मैं आपका टेस्ट ले सकूँ। फिर अगले दिन फिर से हम अपना जो है चैलेंज को स्टार्ट कर देंगे, हम अपनी साइंस को कंटिन्यू करेंगे। Day five, day six, day seven, ये तीन दिन आप पढ़ेंगे अपना चैप्टर life Processes, ठीक है, वही फॉलो करेंगे। दो दिन चैप्टर को समझेंगे अच्छे तरीके से और थर्ड डे पे इसके क्वेश्चन आंसर्स भी देखेंगे, साथ में मैथ्स तो हमारी चलती ही रहेगी। अब जब आप ये चैप्टर्स पढ़ रहे होंगे तो अपने साथ एक कॉपी ज़रूर रखना, जैसे यहाँ ये बनाई हुई है, अपने खुद से सेल्फ नोट्स बनाते रहना, ठीक है। ऑलरेडी एक वीडियो मेरे चैनल पे अपलोडेड है कैसे आप बहुत अच्छे से एन सी ई आर टी से देख के नोट्स बना सकते हो, उसको देखना हुआ उसे देख लेना। जब मुझे टाइम मिलेगा मैं इस वीडियो को रिक्रिएट कर दूंगी कैसे आप अपनी एन सी ई आर टी से अपने खुद के नोट्स बना सकते हो, जिससे जब आपका एग्जाम हो, यूनिट टेस्ट हो, हाफ ईयरली हो, तो आप उन नोट्स से रिवीजन करके, जो खुद के बनाए हुए नोट्स होते हैं वो बहुत हेल्प करते हैं। तो खुद के बनाए हुए नोट्स से जब आप रिवीजन करोगे ना, जब आपने एन सी ई आर टी पढ़ते हैं तो कितनी सारी बातें पता चलती है, उनमें से इतनी सारी बातें वो हाईलाइट कर देते हैं हम, ठीक है। तो उनके नोट्स बनाओ, वो वीडियो जाके देख लो, नई भी बना दूंगी मुझे जब टाइम मिलेगा, नहीं तो पुरानी वीडियो से ही समझ लो। नोट्स बनाने शुरू करो। जब ये तीन दिन चैप्टर पढ़ रहे हो तो उसे पढ़ते पढ़ते मत रहना, साथ साथ नोट्स भी बनाते रहना, क्वेश्चन आंसर्स भी उसी कॉपी में सॉल्व करना। तो अभी तक आपकी काफ़ी नोटबुक्स होंगी साइंस और मैथ्स की, और नहीं है तो अभी साइंस की पूरी एक नोटबुक बना लो जिसमें चैलेंज चलने वाले हैं आपके, एक इंग्लिश की नोटबुक बना लो जिसमें इंग्लिश के चैलेंज चलेंगे, एक हिंदी की, सबकी अपनी चैलेंज वाली नोटबुक बना लो, वहीं पे नोट्स भी बन रहे होंगे, वहीं पे क्वेश्चन आंसर्स हो रहे होंगे, ठीक है। तो विद दिस गाइस, ये रहा आपका अब की बार का वीकली चैलेंज। अब की बार वीकली चैलेंज में हमने दो कॉम्बिनेशन दिए हैं, जैसे मैकडी में जाते हैं तो बर्गर और फ्रेंच फ्राइज ऑर्डर करते हैं ना हम अपने, ठीक है। तो अब की बार वाला हमारा कॉम्बी कौन सा है, कॉम्बो कौन सा है, हमारा कॉम्बो है साइंस एंड मैथ्स का, ठीक है। तो इसको फॉलो करना शुरू कीजिए। तो कौन कौन बच्चा इस चैलेंज को एक्सेप्ट कर रहा है मुझे बता दो कमेंट सेक्शन में, कौन कौन मेरे भाई बहन है जो इस चैलेंज को एक्सेप्ट कर रहे हैं। और अब नेक्स्ट चैलेंज में हम किसी और सब्जेक्ट को ऑब्वियसली जो है उसका चैलेंज देखेंगे, ठीक है। तो मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। इस एक हफ्ते में ज़रूर इस चैलेंज को फॉलो करना, आज से कर दो बहुत अच्छा है, नहीं तो बस डेडलाइन कल तक है, कल तक ये चैलेंज शुरू कर देना, फॉलो करना। तो ना I am going, bye bye, take care and best of luck. कोई क्वेरीज है तो बता दो। अभी भी जुलाई वाली अगर स्ट्रैटेजी नहीं देखी है ना कि जुलाई में तुम्हें पता ही नहीं इकतीस दिन हमने क्या करना है, हमारी सारी Class 10 को तो पता है, अगर तुम्हें नहीं पता है जुलाई में क्या करना है, जाके उस वीडियो को देख लो, टाइम टेबल देखो, पढ़ना शुरू कर दो बिना टेंशन के। वो भी मैं जा रही हूँ, bye bye, take care and best of luck. Description box को चेक कर लो, मैंने मैं अपनी इंस्टाग्राम आईडी का लिंक दिया है जहाँ पे मैं काफ़ी सारे सब्जेक्ट्स के नोट्स अपलोड करती रहती हूँ, इवन साइंस के भी नोट्स हैं वहाँ पे, ठीक है। और साथ ही के साथ में मैंने प्लेलिस्ट अटैच कर दिया इंग्लिश की, एस एस टी की, और अगर कोई क्वेरीज है तो मुझसे बता दो। तो मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, bye bye, take care and best.